नमस्कार, Nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
पंजाब नेशनल बैंक मंडल कार्यालय Nagpur में महिला अधिकारियों द्वारा प्रस्तुत ईश वंदना के पावन वातावरण में आशीष चतुर्वेदी मंडल प्रमुख Nagpur की अध्यक्षता में दीप प्रज्वलन के साथ बैंक संस्थापक स्वतंत्रता सेनानी लाला लाजपत राय के चित्र को पुष्प अर्पण कर विधिवत शुभारंभ के साथ राजभाषा पुरस्कार वितरण समारोह हर्षोल्लास के साथ संपन्न हुआ। इस अवसर पर आशीष चतुर्वेदी मंडल प्रमुख ने कहा, राजभाषा हिंदी मात्र भाषा नहीं, वे हमारे देश की संपर्क मातृभाषा है। इसके माध्यम से हम सभी देशवासी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। हमारे ग्राहक की भाषा हिंदी के माध्यम से हम बैंक के साथ देश के विकास में अपना योगदान दे रहे हैं। त्रिमूर्ति पांडे, सचिन गतफने, दीपक चांदेकर, एन के गुप्ता, संजय मंडपे, शाखा पीएलपी से मोहित लाड़, मुख्य प्रबंधक तरुण शर्मा, शाखा चंद्रपुर मुख्य प्रबंधक ने विशेष रूप से उपस्थिति दर्ज की। सितंबर हिंदी माह के दौरान Nagpur मंडल में कुल 11 प्रतियोगिताओं में मंडल शाखा कार्यालय, राजभाषा शील्ड प्रतियोगिता, अंतर विभाग राजभाषा चल शील्ड प्रतियोगिता और सर्वश्रेष्ठ राजभाषा कार्य निष्पादन प्रतियोगिता के साथ बाहरी शाखा कार्यालयों के लिए बैंकिंग में हिंदी पर कार्यशाला, शाखा प्रमुखों के लिए व्यवसाय समीक्षा बैठक संपन्न हुई। राजीव गांधी मेमोरियल कैरम प्रतियोगिता का आयोजन युवक कांग्रेस की ओर से 19 से 21 सितंबर तक राजीव गांधी सभागृह कांग्रेस भवन के पीछे किया गया, जिसका शुभारंभ रविवार सुबह 11 बजे पूर्व जिला परिषद अध्यक्ष सुरेश भोयर के हाथों हुआ। प्रदेश कांग्रेस महासचिव शकूर नागानी, बबलू बर्वे प्रमुखता से उपस्थित रहेंगे। युवक कांग्रेस के प्रदेश महासचिव इरशाद शेख ने बताया, तीन दिनों तक चलने वाली कैरम प्रतियोगिता में अब तक चौंसठ खिलाड़ियों ने अपने नाम दर्ज कराया है। आठ विजेताओं को नकद पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे, जिसमें प्रथम पुरस्कार सात हजार, द्वितीय पाँच हजार, तृतीय तीन हजार, चतुर्थ दो हजार तथा अन्य चार विजेताओं को एक एक हजार का पुरस्कार दिया जाएगा। दस दिवसीय गणेश उत्सव का समापन गणेश विसर्जन से हुआ। Nagpur महानगर पालिका व बेलीशॉप रेलवे कॉलोनी स्थित प्राचीन श्री शिव मंदिर के संयुक्त तत्वावधान में मंदिर परिसर के प्रांगण में कृत्रिम टैंक का निर्माण किया गया, जहां पर्यावरण पूरक गणेश प्रतिमाओं का विसर्जन क्षेत्र के श्रद्धालुओं ने किया। यहां बनी टैंक में बड़ी गणेश प्रतिमाओं के साथ करीब 200 से अधिक प्रतिमाओं का विसर्जन किया गया। सभी गणेश मंडल व श्रद्धालुओं ने पूर्ण सहयोग किया। इसी पूरी व्यवस्था में महानगर पालिका के कर्मचारियों सहित नगर सेवक संदीप सहारे, मंदिर के डॉक्टर प्रवीण डबली, पी सत्याराव, प्रकाश राव, प्रेमलाल यादव, गणेश कोटुलवार, शरद शर्मा, विलास खोड़े सहित क्षेत्र के श्रद्धालुओं ने सहयोग किया।
लोहिया अध्ययन केंद्र के महासचिव व समाजवादी चिंतक हरीश अड्यालकर की प्रथम पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की गई। अध्यक्षता केंद्र के अध्यक्ष सुरेश अग्रवाल ने की। अग्रवाल ने अड्यालकर पर लोहिया के विचारों का प्रभाव और लोहिया अध्ययन केंद्र की स्थापना से लेकर उनके जीवन के विविध प्रश्नों पर प्रकाश डाला। समाजवादी नेता मधु लिमये, मोहन निगम, जॉर्ज फर्नांडिस, कर्पूरी ठाकुर, रघु ठाकुर से उनकी गरीबी संबंध रहे। कार्यक्रम में विनोद चतुर्वेदी, संतोष कुमार दुबे, संजय सहस्त्रबुद्धे, विनोद व्यास, सुनील पाटिल, अजय पांडे, ब्रजभूषण शुक्ला, डॉक्टर जयप्रकाश, रविंद्र देवघरे, टीकाराम साहू आजाद, अश्विन पांडे, दिव्येश द्विवेदी आदि उपस्थित थे। श्री श्री राधा कृष्ण भक्त परिवार की ओर से मधुसूदन बापूजी की प्रेरणा से पितृपक्ष के उपलक्ष्य में ऑनलाइन श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन किया जा रहा है। हिंदू धर्म में पितृपक्ष का खास महत्व है। हम श्राद्ध ब्राह्मणों को भोजन अर्पण करके पितरों को तृप्त तो करते हैं, किंतु उससे उनकी मुक्ति नहीं होती। पितरों को मुक्ति तो भगवान कथा से होती है। कोविड को ध्यान में रखते हुए ऑनलाइन श्रीमद् भागवत कथा 21 सितंबर से 27 सितंबर तक होने जा रही है। कथा का रसपान राधा कृष्ण भक्त परिवार के दामोदर दास कराएंगे। इस कथा का सोशल मीडिया पर YouTube channel दामोदर दास और फेसबुक पेज दामोदर दास पर 21 से 27 सितंबर तक प्रतिदिन शाम 4 से 7 बजे तक लाइव प्रसारण दिखाया जाएगा। संस्था ने सभी भक्तों से विनती की है कि अपने पितरों के भले के लिए लाइव भागवत कथा का अवश्य लाभ ले। श्री गणेश मूर्ति विसर्जन मनपा द्वारा तैयार लिए गए कृत्रिम टैंक में या खुद के घरों में तथा निर्माल्य वस्तु का निर्माल्य कलश में किया जाए। ये संदेश नागरिकों तक पहुंचाने के लिए पूर्व विधायक एवं ग्रीन अर्थ ऑर्गेनाइजेशन के मुख्य संयोजक अनिल सोले के निर्देश पर मध्य nagpur में प्रचार हेतु एक चलता फिरता वाहन रेखा गिरधारी निमजे की संकल्पना से साकार किया गया। यह वाहन को जल्द तैयार करके पूरे nagpur में घुमाने के लिए पूर्व पार्षद भास्कर पराते तथा गिरधारी निमजे ने नियोजन किया। कई दिनों से ग्रीन अर्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा पूरे Vidharbh में जगह-जगह वृक्षारोपण कार्यक्रम किया गया। जल व वायु प्रदूषण नियंत्रण में रहे। प्लास्टिक के उपयोग से धरती पर पशु पक्षियों पर विपरीत परिणाम हो रहे हैं। इसकी जानकारी ग्रीन अर्थ ऑर्गेनाइजेशन ने यह वाहन द्वारा पिछले तीन दिनों से पूरे शहर के नागरिकों को बस्ती में जाकर दी जा रही है। ध्वनि प्रदूषण कम करने के लिए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के अध्यक्षता में शहर में ध्वनि प्रदूषण पर जनजागृति की गई। इस वाहन को पूर्व विधायक एवं ग्रीन अर्थ के मुख्य संयोजक के जन्मदिन के अवसर पर उनके निवास स्थान से महापौर ने हरी झंडी दिखाई।
दिगंबर जैन समाज के पर्युषण पर्व का समापन सोमवार को हुआ। पर्युषण पर्व को पर्वों का राजा कहा जाता है। उत्तम क्षमा, मार्दव, आर्जव, शौच, सत्य, संयम, तप, त्याग, आकिंचन्य, ब्रह्मचर्य, यह पर्युषण पर्व के दस दिन हैं। सोमवार को जैन धर्मावलंबियों ने क्षमावाणी पर्व सादगी से मनाया। क्षमावाणी पर्व के दिन सोमवार को एक दूसरे को फोन या सोशल मीडिया के माध्यम से जैन भक्तों ने क्षमा याचना की। 10 सितंबर से शुरू हुए पर्व में सोलह करण अभिषेक पूजन, दस लक्षण व्रत अभिषेक पूजन, पंचमेरु व्रत अभिषेक पूजन, चंद्रप्रभु व्रत पूजन, पुष्पांजलि आरती, भक्तामर पूजा, सम्मेद शिखरजी पूजा, अनंत व्रत पूजा, पुण्यवाचन आदि धार्मिक कार्यक्रम मंदिर बंद होने से श्रावकों को घर में ही करने पड़े। जैन धर्म के श्रावक श्राविकाएं अनंत चतुर्दशी के दिन नागपुर के सभी मंदिरों की वंदना करते हैं, लेकिन पिछले वर्ष से मंदिर बंद होने से सभी को निराश होना पड़ा। श्रावकों ने कहा कि नवरात्रि तक मंदिर खोल देना चाहिए। covid 19 के नियमों के तहत मंदिर खुलने और बंद करने का समय सरकार ने निर्धारित कर देना चाहिए। व्यवहारिक जगत में समकोण और त्रिभुज बनाकर विभिन्न क्षेत्रों में इंजीनियरिंग का प्रदर्शन करने वाले इंजीनियर भी गायन में दक्ष हैं। विश्वेश्वरैया के जन्मदिन यानी इंजीनियर्स डे के मौके पर हार्मनी इवेंट्स की ओर से म्यूजिकल इवेंट का आयोजन किया गया। विशेष रूप से इस कार्यक्रम में इंजीनियरों ने विभिन्न गीतों का प्रदर्शन किया और हमारी गुप्त अभिव्यक्ति को रास्ता दिया। कार्यक्रम की अवधारणा अभियांत्रिकी राजेश समर्थ, जबकि श्वेता शेलगांवकर ने निवेदन किया। कार्यक्रम की शुरुआत मनपा के सेवानिवृत्त डिप्यूटी इंजीनियर ने जाने क्या सोचकर गाकर की। बाद में नागपुर मनपा के इंजीनियर पुष्पा जोगे ने तूने व रंगीले और इंजीनियर अश्विन भोकरे ने जो गीत नहीं जन्मा। राज्य के कृषि विभाग के इंजीनियर सुहास आम्बुलकर ने जिधर देखूं मैं हूँ खुश रंग हिना। इंजीनियर विजया वाइनदेशकर ने लंबी जुदाई। इंजीनियर नितिन झाड़े ने मेरे दिल ने तड़प। पीडब्ल्यूडी भंडारा के सेक्शनल इंजीनियर राहुल ठाकुर, मनपा नागपुर के सब डिविजनल इंजीनियर सुनील गजभिये ने कई विविध गानों की सिंगल और डुएट तरीके से पेश की। ऑनलाइन माध्यमों पर तमाम दर्शकों ने इस आयोजन की जबरदस्त प्रतिक्रिया दी और गायकों के हुनर की सराहना की। इस कार्यक्रम का समापन इंजीनियर विजया वाइनदेशकर ने किया। शहर कांग्रेस कमेटी के प्रतिनिधिमंडल ने जिलाधिकारी आर विमला से भेंट कर सरकारी राशन के अनाज में जमकर घोटाला किए जाने की जानकारी दी। उन्होंने आरोप लगाया कि दुकानदारों द्वारा की जा रही इस धांधली को अन्न एवं आपूर्ति विभाग के अधिकारियों का पूरा संरक्षण मिल रहा है। कांग्रेस के शहर अध्यक्ष विकास ठाकरे एवं प्रदेश सचिव अतुल कोटेचा के मार्गदर्शन में महासचिव रिंकू जैन एवं महिला आडवाणी ने कलेक्टर को इस संबंध में सौंपे ज्ञापन में यह जानकारी दी कि अनेक बरसों से यह गड़बड़ घोटाला चल रहा है। विशेषकर कोरोना महामारी के काल में तो बड़े पैमाने पर दुरुपयोग किया गया।
उदाहरण के तौर पर एक राशन कार्ड में लिंक के जरिए आधार कार्ड जोड़े गए हैं तो प्रति व्यक्ति पाँच किलो के हिसाब से छह लोगों के लिए तीस किलो अनाज मिलना चाहिए, परंतु ऐसा होता नहीं। बजाय इसके पंद्रह या बीस किलो अनाज पकड़ा दिया जाता है। अक्सर रसीद मांगने पर भी नहीं दी जाती है। यह भी जानकारी दी गई कि नागपुर शहर में सरकार मान्य 631 राशन दुकानदार है। इनमें से गिने चुने अपनी ड्यूटी ईमानदारी से कर रहे हैं, अधिकांश बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं। मध्य रेल नागपुर मंडल 16 सितंबर से 30 सितंबर तक स्वच्छता पखवाड़ा मनाया जा रहा है। पहले दिन सभी अधिकारियों, रेलवे कर्मचारियों और नियमित यात्रियों ने स्वच्छता की शपथ ली और स्टेशनों पर श्रमदान किया गया। स्वच्छ पर्यावरण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए पौधारोपण किया गया। आम जनता और कर्मचारियों के बीच उनके नियमित जीवन में स्वच्छता और स्वच्छता के महत्व के बारे में जागरूकता किया गया। दूसरे और तीसरे दिन यानी 17 सितंबर और 18 सितंबर को रेलवे स्टेशनों में स्वच्छता संवाद आयोजित कर स्वच्छ संवाद मनाया गया। रेलवे कर्मचारियों को प्रोत्साहित करने और सफाई कर्मचारियों को परामर्श देने के लिए वेबिनार का आयोजन किया गया। रेलवे अस्पतालों में डिपो, यार्ड मेंटेनेंस शेड में श्रमदान किया गया। प्लास्टिक प्रतिबंध पर विशेष थीम के साथ नुक्कड़ नाटक, कचरा विरोधी पोस्टरों का प्रदर्शन किया गया। चौथे और पांचवें दिन यानी 19 सितंबर और 20 सितंबर को थीम स्वच्छ स्टेशन था, जहां एनएसजी 1 और एनएसजी 4 इन स्टेशनों की गहन सफाई और स्टेशनों पर कूड़ेदान की उपलब्धता सुनिश्चित करना था। यह स्वच्छता पखवाड़ा नागपुर मंडल पर 30 सितंबर तक जारी रहेगा। सभी गतिविधियों के दौरान covid 19 प्रोटोकॉल का पालन हो रहा है। नागपुर शहर के प्रभाग सत्रह की नगर सेविका हर्षला मनोज साबले के वार्ड निधि से प्रभाग में हजार नीम, पीपल, चाफा, पाम, बड़, गुलमोहर के पेड़ लगाने का संकल्प कार्यक्रम डालडा कंपनी, गुजरवाड़ी चौक, पटेल चौक, घाट रोड, अशोक चौक, बैद्यनाथ चौक, मेडिकल चौक, वंजारी नगर से शुरू किया गया। इस कार्यक्रम के दौरान प्रमुख रूप से पूर्व नगर सेवक मनोज साबले, प्रशांत ढाकने, मनीष चांदेकर, हेमंत चौधरी, कुंवर मेहरोलिया, संजय शिंदे, राजेंद्र मिश्रा, हेमंत भालेकार, गोपाल यादव आदि मान्यवर उपस्थित थे। जिला कांग्रेस कमेटी अल्पसंख्यक विभाग के अध्यक्ष इरशाद अली के मार्गदर्शन में सेफ केयर हॉस्पिटल के तत्वावधान में पूर्व नागपुर शांतिनगर के जुलेखा कॉलेज प्रांगण में भव्य रोग निदान शिविर में करीब ढाई हजार नागरिकों ने लाभ उठाया। इसमें sugar, diabetes, blood pressure, ECG, मधुमेह उपचार, जनरल सर्जरी, फेफड़े और सांस से संबंधित बीमारियों का उपचार, मुफ्त में आंखों की जांच, मानसिक रोग उपचार, स्त्री रोग उपचार, चर्म रोग उपचार। रक्तदान शिविर में 48 रक्तदाताओं ने रक्तदान कर अपना फर्ज निभाया। इस शिविर में जरूरतमंद रोगियों को रोग संबंधित निशुल्क दवाइयां भी दी गई। इस शिविर में प्रमुख अतिथि के रूप में विधायक व नागपुर शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष विकास ठाकरे, विधायक एडवोकेट अभिजीत वंजारी, शांतिनगर थाने के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक गणेश जामदार, इंद्रजीत सैयद फैजाद अहमद प्रमुखता से उपस्थित थे। इस अवसर पर doctor Masood Rizvi, doctor Akshay Sarode, Shreyas Dhawade, doctor Hemant Bhanarkar, doctor Sakshi Bansal, doctor Ashish Vajpayee, doctor Samiksha Chaure, Atiq Khan, Mahendra Uike, Babu Bhai, Tauseef Qureshi, Nadeem Khan, Jabir Shahid Qureshi, Monu Sheikh, Aman Khan, Ammar Rizvi, Kunal Chaudhary, Chetan Meshram, Ejaz Ali, Nawaz Khan, Irfan Khan, Mujju Ali, Salman Khan आदि गणमान्य व्यक्तियों की विशेष उपस्थिति रही। रेल स्वच्छता पखवाड़ा के पांचवें दिन यानी सोमवार को दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे nagpur मंडल द्वारा स्वच्छ सेवा परिसर थीम के अंतर्गत मनिंदर उप्पल, मंडल रेल प्रबंधक nagpur के नेतृत्व में nagpur मंडल के मुख्य स्टेशनों पर गहन स्वच्छता अभियान चलाया गया, जिसमें स्टेशनों के रिटायरिंग रूम, प्रतीक्षालय, विश्राम गृह, running room, rest house, rail hospital, railway school, railway training केंद्र आदि की गहन सफाई कर स्वच्छता अभियान चलाया ताकि रेल परिसर स्वच्छ रहे। मंडल के अन्य स्टेशनों के सेवा परिसरों व कार्यालय परिसर में भी अधिकारियों एवं कर्मचारियों ने मिलकर स्वच्छता अभियान चलाया। इसके अतिरिक्त स्टेशनों पर प्लास्टिक की बोतल, क्रश मशीन की क्षमता, प्लास्टिक अपशिष्ट उत्पादक क्षेत्र, प्लास्टिक के उपयोग को रोकने के लिए परामर्श, प्लास्टिक मुक्त स्टेशन के साथ साथ स्टेशनों तथा सेवा परिसरों में कचरे के डिब्बों की पर्याप्त संख्या में उपलब्धता सुनिश्चित करने व गीले एवं सूखे कचरे को अलग-अलग डस्टबिन में डालें, इन पहलुओं पर भी विशेष जोर दिया गया तथा सभी को स्वच्छता का महत्व समझाते हुए सभी से साफ सफाई के प्रति जागरूक होने की अपील की गई। Institute of chartered accountants of India ICAI के राष्ट्रीय अध्यक्ष सीए निहार जम्बूसरिया ने सोमवार सुबह सीताबर्डी इंटरचेंज से एयरपोर्ट साउथ स्टेशन तक nagpur मेट्रो से यात्रा की। मेट्रो का प्रकृति रम्य वातावरण में सफर, मेट्रो स्टेशन का अवलोकन और वहां की व्यवस्थाओं का अनुभव लेने के उपरांत महामेट्रो के अधिकारियों से बात करते हुए सीए जम्बूसरिया ने महामेट्रो द्वारा किए गए कार्यों की उदारतापूर्वक प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि ट्रेन और स्टेशन उत्कृष्ट है, गाड़ियां प्रशस्त और आरामदायक है। स्टेशनों को बहुत अच्छी तरह से डिजाइन किया गया है, मानो किसी ने मेट्रो का निर्माण करते समय उसमें अपना हृदय और आत्मा दोनों को लगा दिया हो। CA Jambusaria airport south station में आईसीएआई की वेस्टर्न इंडियन रीजनल काउंसिल द्वारा आयोजित टैक्स कॉन्क्लेव में भाग लेने के लिए शहर में पहुंचे थे। उनके साथ डब्ल्यूआईआरसी के अध्यक्ष सीए मनीष गाड़िया भी थे। सीए जम्बूसरिया ने कहा कि एक बार जब कोविड महामारी समाप्त हो जाएगी तो अर्थव्यवस्था ठीक हो जाएगी और nagpur मेट्रो का किराया और नॉन फेयर बॉक्स राजस्व में काफी वृद्धि होगी। उन्होंने कहा, हम सभी को उम्मीद करनी चाहिए कि भविष्य में कोरोना की कोई लहर ना आए।
सूर्यनगर स्थित कटारिया सेलिब्रेशन में श्रीमती पद्मादेवी मोहनलाल कटारिया चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा गणेश उत्सव पर प्रसाद वितरित किया गया। इस अवसर पर प्रथम गणेश पूजन कर व छप्पन भोग लगाकर प्रसाद वितरण का कार्यक्रम चालू किया गया। कार्यक्रम में विशेष रूप से उप महापौर मनीषा धावड़े, स्थानीय नगर सेवक पूर्व सभापति प्रदीप पोहाने, समाजसेवी मनोज अग्रवाल विशेष रूप से उपस्थित थे। प्रसाद में मसाला भात, बूंदी व सेव वितरित की गई। तकरीबन हजार लोगों को प्रसाद वितरित किया गया। प्रसाद वितरण में कटारिया परिवार के सभी सदस्य ने विशेष रूप से भाग लिया। कार्यक्रम वरिष्ठ समाजसेवी व उज्जवल गौरक्षण ट्रस्ट अध्यक्ष महेंद्र कटारिया के सानिध्य में हुआ। प्रसाद वितरण में कटारिया परिवार से महेंद्र कटारिया, नरेंद्र कटारिया, दिनेश कटारिया, मितेश कटारिया, सिद्धांत कटारिया, रजत कटारिया, मयूरी कटारिया, इशिका कटारिया, अनिल बोरकर, रमेश महाराज, राजूभाई जानवी, सौज्योति रोशन गिरडे ने सहयोग किया। शर्टिंग शूटिंग के लिए मध्य भारत में सुप्रसिद्ध प्रतिष्ठान मधु कलेक्शन का उद्घाटन ईजनाबाई कस्तूरी के हस्ते संपन्न हुआ। गांधी बाग जागनाथ रोड स्थित मधु कलेक्शन 29 सालों से ग्राहकों की अविरत सेवा में समर्पित है। मधु कलेक्शन प्रतिष्ठान अब नए फ्लेवर में अपने ग्राहकों हेतु तैयार है। प्रतिष्ठान के संचालक टीकम लखे, भोला व ईश्वर ने सभी आगंतुकों का स्वागत किया। लखे और कस्तूरी ने बताया कि 29 साल पहले स्वर्गीय चेतनदास कस्तूरी के मार्गदर्शन में यह प्रतिष्ठान शुरू किया गया था। अब समय के बदलाव को देखते हुए एवं ग्राहकों की सुविधा हेतु प्रतिष्ठान की साज सज्जा की गई। उन्होंने बताया कि शर्टिंग, शूटिंग, कुर्ता, पैजामा, कोट, पैंट, शेरवानी सहित शादी ब्याह में लगने वाली संपूर्ण इथनिक वेयर उपलब्ध है। श्री लखे व भोले कस्तूरी ने बताया कि व्यवसाय में सफलता के लिए ग्राहकों की ज़रूरतों को समझकर उनके अनुरूप प्रतिष्ठान में संपूर्ण रेंज रखी गई। कस्तूरी बंधुओं ने बताया कि एक दिन में सफलता कभी नहीं मिलती, लेकिन अगर आप में दृढ़ संकल्प हो तो आप निश्चित रूप से सफल होंगे। कस्तूरी बंधुओं ने शर्टिंग व टेलरिंग में संपूर्ण मध्य भारत में अपनी अलग पहचान स्थापित कर ग्राहकों की अविरत सेवा की। nagpur जिले में 18 वर्ष से अधिक आयु की सभी महिलाओं के लिए विशेष कोरोना टीकाकरण अभियान आज चलाया जाएगा। पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत के संकल्पित विशेष अभियान को अमली जामा पहनाने के लिए जिला व शहर प्रशासन तैयार है। नितिन राउत ने केवल महिलाओं के लिए एक विशेष कोरोना टीकाकरण अभियान शुरू करने का फैसला किया। यह अभियान nagpur जिले में मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी महाविकास आघाड़ी सरकार के अभियान के तहत लागू किया जा रहा है। nagpur शहर और nagpur जिले के ग्रामीण क्षेत्रों के सभी टीकाकरण केंद्रों पर 21 सितंबर को केवल महिलाओं का ही टीकाकरण किया जाएगा।
अभियान का उद्देश्य महिलाओं के जीवन को सुरक्षित बनाना है, क्योंकि पुरुषों की तुलना में महिलाओं के टीकाकरण की संभावना कम होती है और तीसरी लहर का छोटे बच्चों पर विशेष प्रभाव पड़ता है। ये अभियान नागपुर जिले के 330 टीकाकरण केंद्रों पर लागू किया जाएगा। इसमें नागपुर शहर के एक सौ छियासठ टीकाकरण केंद्र शामिल हैं। नागपुर जिले में कुल चौंतीस लाख अड़तालीस हजार नागरिकों का टीकाकरण किया जा चुका है। पहली खुराक लेने वालों की संख्या चौबीस लाख तिरासी हजार, जबकि दोनों खुराक लेने वालों की संख्या नौ लाख चौसठ हजार है। राज्य सरकार हो या जिला प्रशासन, आम आदमी के जीवन की देखभाल करना उनकी सर्वोच्च प्राथमिकता है। कोरोना काल में लॉकडाउन और पाबंदियां एक ही फॉर्मूले से तय की गई। ये बताते हुए जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कहा कि शहर और जिले में उद्योग व्यापार के सुचारू संचालन को ध्यान में रखते हुए नीतियां तैयार की जाएगी। वे यहाँ प्रभावती ओझा स्मृति सेवा संस्था, नाग Vidharbh चैम्बर ऑफ कॉमर्स और Vidharbh टैक्स पेयर एसोसिएशन द्वारा तीसरी लहर के लिए प्रशासन की तैयारी विषय पर आयोजित एक संगोष्ठी में बोल रहे थे। राजस्व मंत्री बाला साहेब थोराट ने संगोष्ठी में हिस्सा लिया। उन्होंने आशा व्यक्त की कि नागपुर में यह एक महान प्रयोग होगा और इस मंथन से निकले तथ्य राज्य सरकार को नीति बनाने में मदद करेंगे। संगोष्ठी में Vidharbh इंडस्ट्रीज एसोसिएशन और अन्य संगठनों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। संगोष्ठी में विभिन्न संगठनों ने मांग की कि प्रशासन को संभावित तीसरी लहर के संबंध में निर्णय लेते समय संगठनों की कठिनाइयों को ध्यान में रखना चाहिए। संगोष्ठी में शुरुआत में collector Vimla R, Vidarbha tax payer association के श्रवण कुमार मालू, तेजिंदर सिंह रेणु आदि के साथ विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की। युवा कांग्रेस के जिला अध्यक्ष राहुल सीरिया ने ग्रामीण कांग्रेस कमेटी द्वारा आयोजित एक समारोह में कहा कि जो लोग पार्टी में रहते हैं और अपनी ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ पक्ष विरोधी बातें करते हैं, उन्हें पार्टी से निकाल दिया जाना चाहिए। पिछले कुछ दिनों में आशीष देशमुख ने कांग्रेस नेता और राज्य मंत्री सुनील केदार के खिलाफ एक खुला बयान दिया है, जिससे युवा कांग्रेस अध्यक्ष राहुल सीरिया ने आशीष देशमुख को पार्टी से निलंबित करने के लिए प्रेरित किया। कांग्रेस के कुंदा राउत और वरिष्ठ कांग्रेसी दयाराम भोयर ने प्रस्ताव का समर्थन किया। इसी तरह कांग्रेस के कई वरिष्ठ नेताओं ने प्रस्ताव का समर्थन किया। अपने बयान में राहुल सीरिया ने कहा कि पार्टी विरोधी बयान देने वाले नेता पार्टी के लोगों के साथ जिले में घूमकर पार्टी विरोधी बातें कर रहे, इस वजह से पार्टी तथा पार्टी के नेताओं की प्रतिमा मलिन हो रही है। इसके बाद युवा कांग्रेस इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। राज्य के पशुपालन, दुग्ध विकास, खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने कहा कि युवा कांग्रेस को कांग्रेस पार्टी के साथ बेईमानी करने वालों के लोगों को अच्छा सबक सिखाना चाहिए।
कुही में अवैध व्यापार बड़े पैमाने पर चल रहे हैं। शराब की व्यापक उपलब्धता से स्वास्थ्य को खतरा है। खेड़ा गांव में बेवजह बिकने वाली शराब की मात्रा में इजाफा हुआ है। महिलाएं भी इस समस्या से तंग आ चुकी थी। आखिरकार महिलाओं ने अवैध ड्रग डीलरों से निपटने का फैसला किया। महिलाओं ने हाल ही में शराब कारोबारी के घर पर छापा मारा और पुलिस को शराब सौंप दी। मुख्य आरोपी युवराज इस्तारी सिंधी मेश्राम से छिहत्तर बोतल शराब जब्त की गई। इस शराब की कीमत सात हजार छह सौ रुपये है। आरोपी के खिलाफ दंड संहिता की धारा पैंसठ ई के तहत आपराधिक मामला दर्ज किया गया। इंस्पेक्टर कविराज के मार्गदर्शन में कांस्टेबल मधुकर सुरपम और कांस्टेबल संजय पायक द्वारा कार्रवाई की गई। खेड़ा कम आबादी वाला गांव है। पिछले डेढ़ साल से अवैध शराब की बिक्री लगातार बढ़ रही है। शराब के सेवन ने कई लोगों की जिंदगी तबाह कर दी है। पुलिस से शिकायत की, लेकिन मदद नहीं मिली। अंत में महिलाओं ने पहल की और दवा कारोबारियों की खबर ली। सरपंच संध्या मेश्राम, उप सरपंच प्रशांत भगत, दुर्योधन लंगेवार, चंदू भगत, ग्राम पंचायत सदस्य शफी कुरैशी, मंगला शेंद्रे आदि का सहयोग रहा।
तो nagpur Hulchul में आज के लिए इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।